Shiksha Kranti लाएँगे हम आगे बढ़ते जाएँगे। ज्योत जगा कर ज्ञान की हम सबको राह दिखाएँगे।
प्यारे बच्चों, Shiksha Kranti चैनल में आपका स्वागत है। आज हम अपनी गणित की पुस्तक गणित का जादू का पेज नंबर 24 करने जा रहे हैं। तो बच्चों, इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखना ताकि आज जो टॉपिक करवाया जा रहा है वो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल Shiksha Kranti को ज़रूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन भी दबाना ताकि आपको हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलो शुरू करते हैं पेज नंबर 24। पेज नंबर 24 में क्या दिया हुआ है? ऊपर ऊपर अलबेली दुकान। बच्चों, आपने सुना है कभी अलबेली दुकान? ये अलबेली दुकान क्यों है? चलो पढ़ते हैं कि इसका नाम अलबेली दुकान क्यों रखा है। यह है अलबेली दुकान। नीचे हमें दुकान का चित्र दिखाया हुआ है, उसके ऊपर भी क्या लिखा है? स्टेशनरी की दुकान। और ये दुकान है वो अलबेली दुकान है जिसके अंदर बैठा है बंदर और बाहर कौन है? लोमड़ी। बाहर कौन है? लोमड़ी। तो अलबेला है इसका दुकानदार। जो बंदर है इसका नाम क्या है? अलबेला। क्या नाम इसका? अलबेला। वह केवल दस, सौ, हजार और दस हजार के समूह में सामान देता है। वह केवल दस, सौ, हजार और दस हजार के समूह में सामान देता है। कैसे देता है वो? या तो दस या सौ या हजार या दस हजार के समूह में। समूह का मतलब जैसे सौ है तो सौ का समूह क्या हो जाएगा? दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ। और दस का समूह क्या हो जाएगा? दस, बीस, तीस, चालीस, पचास। हजार का क्या होगा? एक हजार, दो हजार, तीन हजार, चार हजार। और दस हजार का क्या होगा? दस हजार, बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार के समूह में देता है। इन समूह में देता है। दस से कम होने पर खुली चीज़ें देता है। अगर दस से कम है तो वो खुली चीज़ें देता है। अब देखिए इसमें जो बन, लोमड़ी है वो बंदर को क्या कह रही है? बंदर का नाम क्या है? अलबेला। तो अलबेले बंदर को क्या कह रही है? मुझे एक ऐसा डिब्बा दीजिए जिसमें चालीस पेन हो। कि मुझे एक ऐसा डिब्बा दीजिए जिसमें चालीस पेन हो। हम केवल दस, सौ, हजार और दस हजार के समूह में ही सामान देते हैं, परंतु दस से कम चीज़ों को खुली देते हैं। तो पहले बंदर कहता है कि हम दस, सौ, हजार और दस हजार के समूह में ही सामान देते हैं, परंतु दस से कम चीज़ों को खुली देते हैं। तो लोमड़ी ने कहा मुझे एक ऐसा डिब्बा दीजिए जिसमें चालीस पेन हो। तो चलो देखते हैं नीचे पता लगाओ कि अलग अलग जानवरों ने दस, सौ, हजार और दस हजार के कितने डिब्बे लिए और कितनी चीज़ें खुली ली। तो हमें ये देखना है कि यहाँ पे अलग अलग जानवर है, खरगोश, हिरन, बंदर, हाथी। इन्होंने कितनी चीज़ें ली, कितने डब्बे लिए, किस किस के, हज़ार, दस हज़ार के, हज़ार के, सौ के, चालीस के और खुली चीज़ें कितनी कितनी ली है। तो इसके लिए हमें एक उदाहरण करके दिखाया हुआ है, एक पूरा करके दिखाया हुआ है। जैसे खरगोश ने, किसने खरीदा? खरगोश ने। क्या खरीदा? पेन। तो बच्चों आप भी खरीदते हो ना पेन? पेन है, पेंसिल है, रबर है, फूटा है, शार्पनर है, ये चीज़ें आप भी खरीदते हो। तो उसने भी क्या खरीदे? पेन। और वस्तुओं की संख्या, उसने कितने पेन खरीदे? सैतालीस हजार तीन सौ इकतालीस। कितने खरीदे? सैतालीस हजार तीन सौ इकतालीस। अब इसकी उसने आगे, उसने दस हजार के कितने डब्बे दिए? चार। हजार हजार के कितने डब्बे दिए? सात। सौ सौ के कितने दिए? तीन। और दस के कितने दिए? चार। और खुली कितने दी? एक। अब उसने ये कैसे पता किया? खुली एक एक क्या होता है? इकाई। तो हमें इकाई के स्थान पे क्या दिया हुआ है? एक। दस, दस क्या होता है? दहाई। तो दहाई के स्थान पे कितने हैं? चार। और सौ क्या होता है बच्चों? सैकड़ा। तो सैकड़े के स्थान पे कितना है? तीन, यानी कि तीन सौ, यानी कि तीन सैकड़े। और हजार, हजार के स्थान पे क्या है? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार। तो हजार के स्थान पे कौन सा अंक है? सात। और दस हजार, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार और दस हजार। तो दस हजार के स्थान पे क्या है? चार। तो यहाँ पे चार है। तो इसी प्रकार हम अगली संख्या करेंगे कि हिरन ने क्या खरीदी? पेंसिल। क्या खरीदी? पेंसिल। और कितनी खरीदी है? छत्तीस हजार पच्चीस। छत्तीस हजार पच्चीस। तो इसमें सबसे पहले हमें दस हजार का डिब्बा देखना है कि है या नहीं है। तो देखिए इसमें दस हजार आता है या नहीं आता है। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार और दस हजार। तो देखिए दस हजार, दस हजार के कितने डब्बे आएंगे? तीन। कितने आएंगे? तीन। है ना बच्चों आसान? बिल्कुल आसान। इसको ध्यान से देखोगे तो बिल्कुल आसान होगा। उसके बाद आता है हजार का डिब्बा, यानी कि हजार पे कौन सी संख्या है? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार। तो हजार के कितने डब्बे देगा वो? छः।
उसके बाद सौ, इकाई, ढाई, सैकड़ा। तो सैकड़ा तो है ही नहीं, ज़ीरो का मतलब क्या होता है? कुछ भी नहीं, तो कोई डब्बा नहीं देगा। और इकाई और दहाई, दहाई का मतलब दस, दस दस के कितने डब्बे देगा वो? दो। और एक एक कितने बचे उसके पास? पाँच, पाँच खुले वो एक एक करके देगा। समझ में आ रहा है ना? हाँ, आप बड़े अच्छे बच्चे हो, ध्यान से देखते हैं तो उसको समझ में आ जाता है। आप देखिए, बंदर ने रबड़ खरीदे और कितने खरीदे? इक्यानवे हजार तीन सौ सात, इक्यानवे हजार तीन सौ सात। तो देखिए दस हजार के डब्बे कितने हैं? इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार और दस हजार। कितने दस हजार है? नौ दस हजार है, नौ नौ दस हजार है। तो दस दस हजार के कितने डब्बे खरीदेगा? नौ। और हजार के कितने हैं? हजार के स्थान पे क्या है? एक, यानी कि एक हजार का डब्बा खरीदेगा। और सौ के स्थान पे यानी कि सैकड़ा, सैकड़ा और सौ एक होते हैं, तो सौ के स्थान पे कितने हैं? तीन, यानी कि सौ सौ के वो तीन डब्बे खरीदेगा। और दहाई के स्थान पे क्या है? जीरो, तो उसको दस दस का कोई पैकेट नहीं देना। और इकाई के स्थान पे इकाई का मतलब एक, एक एक करके कितने हैं? सात, तो वो सात डब्बे एक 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 के सात रबड़ देगा। आगे है अट्ठासी हजार आठ सौ अट्ठासी। तो इसमें देखिए इकाई कितनी है, हम इधर से भी शुरू कर सकते हैं। इकाई कितनी है? आठ, यानी कि एक एक करके आठ रबड़ देगा। दहाई यानी कि दस दस के कितने डब्बे आएंगे? आठ, सौ सौ के आठ और हजार के भी आठ और दस हजार के भी आठ डब्बे देगा। तो हमने ये तीन सम किए। इन तीन सम से अलग हमने कुछ और सम भी पेपर पे बनाए हुए हैं। चलो वो करते हैं हम पेपर पर अलग सवाल। तो देखिए ये मैंने आपके लिए एक चार्ट बनाया है जिसमें जो अभी हमने सम किए वैसे ही मैंने पांच सम किए हुए हैं। किसने खरीदा? चिड़िया ने, चूहा ने, कुत्ते ने, तोते ने और कबूतर ने। क्या खरीदा? पेन, गोली, टॉफी, पेन और पेंसिल। और वस्तुओं की संख्या ये हमें अलग अलग दी हुई है। अब हम देखते हैं कि दस हज़ार का डिब्बा कितने डिब्बे देंगे, दस दस हज़ार के, हज़ार के, सौ के, दस के और खुली चीज़ें वो कितनी देगा। तो सबसे पहले खुली का मतलब इकाई। अब इकाई के स्थान पे कितने हैं? छः। तो इकाई वो खुली पेन कितने देगा? छः। दहाई यानी कि दस दस के कितने देगा वो? दो। दस दस के कितने देगा बच्चों? दो। और सौ, सौ का मतलब होता है सैकड़ा, सैकड़े के कितने डब्बे देगा? तीन। और हजार, हजार हजार के कितने देगा? चार। और दस हजार के कितने देगा?
पाँच। इसी तरह इसमें चूहे ने गोली खरीदी तो एक एक करके कितनी गोली देगा वो? आठ। और दस का कितना डब्बा देगा? एक। और सौ का तीन। हज़ार का उसे कोई डब्बा नहीं मिलेगा। और दस दस हज़ार के कितने होंगे? सात। इसी प्रकार इकाई में उसको खुली कोई ज़रूरत नहीं है। दहाई में दो और हज़ार में ये सौ में कितने होंगे? पाँच डब्बे और हज़ार में छः डब्बे और दस हज़ार में तीन डब्बे। इसी प्रकार इसमें तोते ने पेन खरीदे तो उसको एक खुला पेन देगा। दस दस के कितने? आठ डब्बे, सौ सौ के छः, हज़ार के दो और दस हज़ार के एक। कबूतर ने पेंसिल खरीदी, उसको खुली कितनी पेंसिल मिलेगी? नौ। दस के कितने डब्बे होगा? एक। सौ के कितने होंगे? छः, दस और हज़ार के कितने होंगे? तीन। और दस हज़ार का भी कितने डब्बा होगा? एक। तो बच्चों, आपको इसी प्रकार अपनी कॉपी पे एक चार्ट बनाना है। उसमें हम यहाँ पे संख्याएं बदल देंगे, ये नाम यही लिखेंगे, ये भी यही लिख लेंगे, यहाँ पे संख्याएं अलग बनानी है और इसी प्रकार हमें अपनी कॉपी पर करना है। तो बच्चों, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी? आपको अच्छा समझ में आया होगा। इसी प्रकार की अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। आज बस इतना ही, अगली वीडियो तक बाय बाय।